Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम ये समझेंगे कि आकाश नीला क्यों दिखाई देता है। दरअसल ऐसा प्रकाश का प्रकीर्णन या बिखराव यानी स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। आइए अब हम इसे डिटेल में समझते हैं। सूर्य का प्रकाश जो हमें सफ़ेद दिखाई पड़ता है वह सात रंगों यानी लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामुनी और बैंगनी रंगों से मिलकर बना होता है। यह प्रकाश हमारी आंखों तक पहुंचने से पहले वायुमंडल में मौजूद कई तरह के अशुद्धियों जैसे धूलकण, गैसों के अणुओं से टकरा कर वायुमंडल में फैल जाता है, जिसे प्रकाश का प्रकीर्णन या स्कैटरिंग ऑफ लाइट कहते हैं। रंगों का फैलना वायुमंडल में होने वाले अशुद्धियों की मात्रा और स्वयं रंगों के विशेष गुण पर निर्भर करता है। साइंटिस्ट लॉर्ड रेले के अनुसार जिस रंग का वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है उसका प्रकीर्णन या बिखराव सबसे कम होता है और जिस रंग का वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है वह सबसे ज़्यादा फैलता है। तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ को हम रंग के प्रकाश के गति के रूप में समझ सकते हैं। हम अब इसे चार्ट की मदद से समझते हैं। इस चार्ट में वॉयलेट यानी बैंगनी रंग का वेवलेंथ 380 टू 450 नैनोमीटर है और रेड का वेवलेंथ 620 टू 750 नैनोमीटर है, जो बैंगनी के कंपैरिजन में ज़्यादा है। इसलिए लाल रंग का स्कैटरिंग या बिखराव सबसे कम होता है और बैंगनी रंग का स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से यह पूरे आसमान में फैलकर हल्का नीला दिखाई पड़ता है। इसीलिए पूरे आकाश का रंग हमें नीला दिखाई देता है। प्रकाश के प्रकीर्णन के वजह से ही उगते और डूबते हुए सूर्य का लाल दिखना, दोपहर में सूर्य का सफ़ेद दिखना, पानी का नीला दिखना, यातायात के संकेतकों में लाल, पीला, हरा रंग का प्रयोग करना निर्भर करता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें।